नमस्कार, VKB NEWS के सुबह के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज के हेडलाइंस पर।
Nagpur महानगर पालिका चुनाव में तीन सदस्यीय प्रभाग पद्धति पर लगी मुहर। कैबिनेट की मुहर लगते ही छूट भैये नेताओं की हवा निकली। निर्णय पर प्रवीण दटके ने कहा, भाजपा को फर्क नहीं पड़ता। Nagpur जिला परिषद चुनाव में एनसीपी की बड़ी मुसीबत, किसके भरोसे लड़ेंगे चुनाव? क्योंकि पूर्व मंत्री अनिल देशमुख है नॉट रिचेबल। और किंग्सवे अस्पताल और Nagpur पुलिस के यातायात विभाग द्वारा सड़क सुरक्षा सप्ताह का आयोजन हुआ शुरू।
और अब खबरें विस्तार से। महानगर पालिकाओं में अगले वर्ष की शुरुआत में ही होने जा रहे हैं आम चुनाव के लिए कुछ समय पहले वार्ड पद्धति से चुनाव होने की घोषणा से तमाम राजनीतिक दलों के माथे पर बागियों को लेकर बल पड़ गए थे, किंतु अब बुधवार को हुई कैबिनेट की बैठक में मुंबई छोड़कर अन्य महानगर पालिकाओं में बहुसदस्यीय प्रभाग पद्धति से चुनाव लेने का निर्णय लिया गया। यहां तक कि तीन सदस्यीय प्रभाग पद्धति से चुनाव होने पर भी मुहर लगने की जानकारी मिली है।
Nagpur महानगर पालिका का चुनाव अगले वर्ष यानी 2022 के फरवरी में होगा। मंत्रिमंडल की ओर से तीन सदस्यीय प्रभाग पद्धति से आगामी चुनाव होने का निर्णय लेने से अब न केवल कांग्रेस बल्कि तीन सदस्यीय प्रभाग पद्धति का पहले भी अनुभव होने से भाजपा के लिए भी लॉटरी होने की संभावना व्यक्त की जा रही है। बहुसदस्यीय प्रभाग पद्धति से होने से अब छूट भैये नेताओं की हवा निकल गई है। यहाँ तक निर्दलीय चुनाव लड़ने की आस लगाए लोगों पर पानी फिर गया है। वार्ड पद्धति राजनीतिक दलों के अलावा निर्दलीय रूप में लड़ने वालों की संख्या भी अधिक होती है। पार्टी से नाराज कार्यकर्ता ही निर्दलीय के रूप में लड़ने से पार्टी को नुकसान होने के कई उदाहरण भी रहे हैं। यही कारण रहा कि इस तरह से सभी राजनीतिक दलों को इसका नुकसान होने के चलते बहुसदस्यीय प्रभाग पद्धति से चुनाव लड़ने पर सहमति जताई गई। राजनीतिक जानकारों के अनुसार वर्ष 2002 में तीन सदस्यीय प्रभाग पद्धति के अनुसार महानगर पालिकाओं में चुनाव कराए गए थे, जिसमें कांग्रेस, राष्ट्रवादी कांग्रेस और शिवसेना को भी काफी लाभ हुआ था, जबकि चार सदस्यीय प्रभाग पद्धति में इन तीनों दलों को काफी नुकसान उठाना पड़ा था। इसके मद्देनजर अब तीन सदस्यीय पद्धति पर चुनाव लड़ने का निर्णय लिया गया है।
Nagpur मनपा चुनाव में राज्य सरकार द्वारा प्रभाग को तीन का करने पर शहर अध्यक्ष आमदार प्रवीण दटके ने कहा कि जिसको घबराहट होती हो वो एक, दो, तीन अथवा चार का प्रभाग तैयार करे। भाजपा को किसी भी प्रकार का फर्क पड़ता नहीं, क्योंकि भाजपा के पास केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी एवं विरोधी पक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस जैसे नेतृत्व के अलावा देव दुर्लभ कार्यकर्ताओं की फौज है।
प्रवीण दटके ने प्रभाग पद्धति पर कहा कि भाजपा जनता की सेवा को हमेशा अपना कर्तव्य समझकर काम किया है। कोविड काल के दौरान इन्हीं कार्यकर्ताओं ने अपनी जान की परवाह नहीं करते हुए नागरिकों की सेवा की, यह पूरे शहर ने देखा। इसलिए सरकार में बैठे लोग और उनकी पार्टियां संकुचित मानसिकता की वजह से जनता की सेवा में विश्वास नहीं रखती और जनता को बेवकूफ बनाने के लिए अलग अलग प्रकार की चालबाजियां करती रहती है, परंतु जनता को सब समझ में आता है। दटके ने कहा कि इन्हीं देव दुर्लभ कार्यकर्ताओं के भरोसे भाजपा सभी चुनौतियों का सामना करने हमेशा तैयार रहती है।
जिले में 5 अक्टूबर को जिला परिषद की 16 सीटों के लिए उपचुनाव होने जा रहे हैं। इनमें कांग्रेस, राष्ट्रवादी कांग्रेस, भाजपा और शिवसेना पूरी ताकत के साथ मैदान में उतरी है। राका को छोड़कर सभी पार्टी नेता सक्रिय रूप से प्रचार में जुट गए हैं, लेकिन ईडी की जांच में फंसे राज्य के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख नॉट रिचेबल होने से पार्टी पदाधिकारियों की मुसीबतें बढ़ गई है। यही वजह है कि राष्ट्रवादी कांग्रेस की जिम्मेदारी किसके कंधे पर है, ये सवाल खड़ा हो गया है।
2019 में जिला परिषद चुनाव में पूर्व मंत्री अनिल देशमुख ने पूरे जोश के साथ अपने उम्मीदवार उतारे थे। कांग्रेस के साथ गठबंधन करने से राष्ट्रवादी कांग्रेस के 10 सदस्य चुनकर भी आए, लेकिन ओबीसी आरक्षण में कटौती होने से राका के चार सदस्य कम हो गए। फिलहाल कांग्रेस की ओर से पशु संवर्धन मंत्री सुनील केदार, प्रदेश उपाध्यक्ष नाना गावंडे व जिलाध्यक्ष राजेंद्र मुलक सहित अन्य नेता जुट गए हैं। भाजपा की ओर से जिलाध्यक्ष अरविंद गजभिये, डॉक्टर राजीव पोतदार आदि नेता सक्रिय हो गए हैं। वहीं शिवसेना की कमान सांसद कृपाल तुमाने और विधायक आशीष जायसवाल संभाले हुए हैं, लेकिन राष्ट्रवादी कांग्रेस में जिलाध्यक्ष बाबा गुजर के कंधों पर पूरा भार आ गया है। यही वजह है नेता के बिना राका में चुनावी गणित गड़बड़ा गया है। इस वजह से नुकसान भी सहन करना पड़ सकता है। इस बीच जिला परिषद के लिए 100 तथा पंचायत समिति के 31 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। 21 सितंबर नामांकन वापस लेने की अंतिम तिथि है। 27 सितंबर को दोपहर तीन बजे उम्मीदवारों की सूची घोषित की जाएगी। बुधवार को स्क्रूटनी के बाद जिला परिषद के लिए 103 नामांकन वैध हुए, वहीं तीन नामांकन अवैध करार दिए गए। वहीं पंचायत समिति के लिए एक सौ छप्पन उम्मीदवारों के नामांकन वैध और चार अवैध हुए।
Nagpur ग्रामीण पुलिस की स्थानीय अपराध शाखा ने खापा में हुई Nagpur के एक युवक की हत्या के मामले में मृतक की पत्नी सहित तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। घटना के 12 घंटे में ही पुलिस को इस कार्रवाई में सफलता मिली।
सावनेर तहसील के अंतर्गत टेम्बुरडो महारकुंड शिवार में मंगलवार को नाले के पुल के समीप क्षत विक्षत अवस्था में युवक की लाश मिली थी। मृत युवक के जेब में मिले आधार कार्ड के आधार पर उसकी पहचान अजनी Nagpur निवासी प्रदीप जनार्दन बागड़े के रूप में हुई थी। खापा पुलिस ने युवक की हत्या करीब तीन से चार दिन पूर्व होने की बात कही। खापा के थानेदार अजय मानकर ने बताया, हत्या के मामले में बुधवार को प्रदीप बागड़े की पत्नी सीमा को गिरफ्तार कर लिया गया। इसी के साथ दो अन्य आरोपी पवन चौधरी, शताब्दी चौक, Nagpur निवासी एवं एक नाबालिग को भी हिरासत में लिया गया। पुलिस के अनुसार करीब तीन से चार दिन पूर्व हत्या के बाद सबूत मिटाने के लिए नाले के पास लाश फेंकी गई। उसके शरीर पर धारदार हथियार के घाव थे। जांच थानेदार अजय मानकर के मार्गदर्शन में प्रदीप बंसोड़, अंकुश लाखे कर रहे हैं।
बिहार के भागलपुर जिले से फरार हुए एक अपराधी को Nagpur पुलिस ने गोपनीय जानकारी के आधार पर गिरफ्तार किया। पकड़ा गया आरोपी मोहम्मद तनवीर आलम बताया गया। वर्ष 2017 में तनवीर के खिलाफ भागलपुर जिले में विस्फोटक सामग्री और आपराधिक षड्यंत्र सहित दो धाराओं के तहत मामला दर्ज हुआ था। इस मामले में वह चार वर्षों से फरार था।
पिछले दिनों आरोपी तनवीर आलम ने फेसबुक पर भागलपुर के एसपी को चैलेंज किया था, जिसमें उसने लिखा था कि तनवीर हिसाब चुकता करने वापस आ रहा है, कोई उसे पकड़ कर दिखाए। इस पोस्ट से भागलपुर पुलिस भी सकते आ गई थी। इसी बीच Nagpur पुलिस के crime ब्रांच यूनिट थ्री को जानकारी मिली कि भागलपुर से फरार तनवीर नामक एक अपराधी अपना नाम बदलकर Nagpur में रह रहा है। खबर के आधार पर पुलिस ने अपराधी की जानकारी इकट्ठा की, साथ ही भागलपुर पुलिस से भी संपर्क किया। भागलपुर पुलिस ने जानकारी दी कि तनवीर आलम की लंबे समय से खोज चल रही है। सोशल मीडिया पर पोस्ट करने वाला भी वही है। तुरंत crime ब्रांच के यूनिट तीन ने तनवीर को हिरासत में लिया। उसके गिरफ्तार किए जाने की जानकारी भागलपुर पुलिस को दी गई है। जल्द ही एक टीम Nagpur पहुंचने वाली है। डीसीपी गजानन राजमा ने और एसीपी नलावड़े के मार्गदर्शन में कार्रवाई को अंजाम दिया गया।
धंतोली और गणेशपेठ थाना क्षेत्र में बाइक पर सवार लुटेरों ने दो स्थानों पर मोबाइल स्नैचिंग की वारदात को अंजाम दिया। पहली घटना धंतोली परिसर में एफसीआई रोड की सिंचाई विभाग के कार्यालय के सामने हुई। पुलिस ने ओल्ड बाबुलखेड़ा निवासी रानी दिलीप पाटनकर की शिकायत पर मामला दर्ज किया है।
पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार रानी मंगलवार की शाम के दौरान सहेली के साथ काम से घर लौट रही थी। सिंचाई विभाग के कार्यालय के सामने मोटरसाइकिल पर पीछे से आए 20 से 25 उम्र के दो युवकों ने रानी के हाथ से मोबाइल छीन लिया और फरार हो गए। रानी ने बाइक का नंबर देखने की कोशिश की, लेकिन नंबर प्लेट ही नहीं थी। दूसरी घटना गणेशपेठ के अज्ञाराम देवी मंदिर के पास हुई। पुलिस ने टीबी वार्ड क्वार्टर निवासी राजन कृपाल तोमस्कर की शिकायत पर मामला दर्ज किया है। रात करीब 11 बजे के दौरान राजन कोई काम निपटाकर घर लौट रहे थे, लेकिन रास्ते में गाड़ी खराब हो गई। गाड़ी को धक्का देते घर जा रहे थे। अपने दोस्त को मदद के लिए फोन लगाया।
अज्ञाराम देवी मंदिर के पास बाइक पर सवार दो युवकों ने उनके हाथ से तीस हजार रुपए का मोबाइल फोन छीन लिया और फरार हो गए। दोनों घटनाओं में आरोपियों का हुलिया एक जैसा ही है। पुलिस ने सीसीटीवी कैमरों की फुटेज खंगाल ली है। दो आरोपी मोबाइल छीनकर भागते नजर आ रहे हैं। पुलिस उनका पीछा कर रही है।
तो वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, 1 degree, 3 job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree or diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Break के बाद आपका स्वागत है। उम्मीदवारी फॉर्म भरने के दिन जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे कृषि उत्पन्न बाजार समिति कलमना के चुनाव में रोचकता बढ़ती जा रही है। अब ऐन वक्त पर शिवसेना ने एंट्री मारी है और महाविकास अघाड़ी की दुहाई देकर कुछ सीटें देने की मांग की है। इसके लिए मार्केट में बिल्कुल नए खिलाड़ी को टिकट देने के लिए विधायक फोन करने लगे हैं। हालांकि कांग्रेस ने अभी इसके लिए हामी नहीं भरी है, लेकिन शिवसेना विधायक और एक पूर्व कांग्रेसी विधायक इसके लिए पूरी ताकत लगा रहे हैं।
कृषि उत्पन्न बाजार समिति कलमना के चुनाव में अलग-अलग वर्ग के लोग आते हैं। कुछ श्रेणियों में उम्मीदवारों को लेकर रोचकता बढ़ गई है, जिस कारण दोनों ही पार्टियों कांग्रेस और बीजेपी के विधायक और पूर्व विधायक भी मैदान में कूद पड़े हैं। सभी पर अपनी-अपनी साख बचाने का दबाव बढ़ता जा रहा है। सहकारी क्षेत्र, ग्राम पंचायत और व्यापारी आड़तिया को लेकर दोनों ही पार्टियों में अच्छी खासी घमाघमी शुरू हो गई है। बताया जाता है कि कांग्रेस समर्थित सहकार पैनल से व्यापारी वर्ग से लड़ने के लिए कई व्यापारी सामने आ रहे हैं। इस वर्ग से जिसे पूर्व में निदेशक बनाया गया था, उस पर कई घोटालों के आरोप लग चुके हैं, जिससे उसका पत्ता काट दिया गया। पहले दरकिनार कर दिए गए पूर्व निदेशकों ने खुलकर लॉबिंग शुरू कर दी है। ऐसे निदेशक अब स्वतंत्र रूप से या फिर बीजेपी से लड़ने की धमकी देकर केदार को झुकाने के प्रयास में लग गए हैं। केदार इस श्रेणी में मिर्ची बाजार के एक वरिष्ठ व्यापारी को उम्मीदवारी देने के पक्ष में है। कई व्यापारिक संगठनों का भी उन्हें साथ मिल रहा है।
उसके पक्ष में कई व्यापारी संगठन भी मंत्री से मिलने वाले हैं, लेकिन पूर्व सदस्य को यह सब नहीं भा रहा है और अपने पुराने सहयोगी जिन पर आरोप लगे हुए हैं उनके साथ मिलकर अलग-अलग हथकंडा अपना रहे हैं। इस बीच बुधवार को कुल 28 लोगों ने उम्मीदवारी फॉर्म की खरीदी की। इसके साथ ही कुल बीके फॉर्म की संख्या 99 पर पहुंच गई है। बुधवार को थोक में फॉर्म नहीं गए। अलग-अलग लोगों ने 1, 2, 5 फॉर्म की खरीदी की है। इस बीच आड़तिया व्यापारी वर्ग में एक व्यक्ति ने स्वतंत्र रूप से नामांकन भी भर दिया है।
Nagpur में बुधवार को किंग्सवे अस्पताल और ट्रैफिक नियंत्रण शाखा द्वारा सड़क सुरक्षा सप्ताह के तहत कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान शहर के नागरिकों को सड़क सुरक्षा के विषय पर जन जागृति की गई।
Nagpur के आरबीआई चौक पर सड़क सुरक्षा सप्ताह का आयोजन किंग्सवे अस्पताल और ट्रैफिक नियंत्रण शाखा द्वारा किया गया था, जिसमें DCP traffic Sarang Avhad, ACP traffic Ajay Kumar Malvi, Kingsway अस्पताल के CEO doctor Ashish Chandra, CFO Nilesh Mundra, AGM Ejaz Sami, AGM Roshan Phulbande और वरिष्ठ व्यवस्थापक जितेंद्र लोढ़े की खास मौजूदगी रही। सड़क सुरक्षा सप्ताह कार्यक्रम के तहत ट्रैफिक नियमों की जानकारी देते हुए सुरक्षा का मूल मंत्र भी दिया गया। यही नहीं, जिन वाहन चालकों ने हेलमेट पहना हुआ था उन्हें फूल देकर सम्मान किया गया। किंग्सवे अस्पताल द्वारा इस अवसर पर हेलमेट का वितरण भी किया गया, जबकि पथनाट्य के माध्यम से सड़क सुरक्षा सप्ताह के महत्व को उजागर कर सड़क पर ट्रैफिक नियमों का पालन करने के प्रति जनजागृति की गई।
अ, फिलहाल हम मौजूद है Nagpur के संविधान चौक पर, जहां किंग्सवे अस्पताल की ओर से एक अभियान चला रहा, चलाया जा रहा है जिसका नाम है सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा। तो इस अभियान के तहत एक मैसेज दे, देना चाह रहे हैं उन लोग कि आजकल की युवा पीढ़ी जो है हेलमेट का यूज़ नहीं करती है, अ, जो ट्रैफिक रूल्स है वो फॉलो नहीं करती है, कहीं ना कहीं इसी वजह से उनको अपनी जान गंवानी पड़ती है। तो हम उन्हीं से जानते हैं कि ये आखिर ये जो मैसेज, ये इसकी जानकारी हम सीधा उन्हीं से जानने की कोशिश करते हैं कि ये मैसेज देने के बाद आखिर कहाँ तक ये आजकल की युवा पीढ़ी इसको फॉलो कर पाएगी या नहीं। अ, सर, अ, इसकी जानकारी, अ, थोड़ी सी आप दे सकते हो कि ये अभियान जो है किस, अ, अ, मतलब किस पर्पस से चलाया जा रहा है और, अ, एग्जैक्टली इसका उद्देश्य क्या है?
मैं नीलेश मुंदड़ा रिप्रेजेंट करता हूँ सीएफओ किंग्सवे हॉस्पिटल्स। ये किंग्सवे हॉस्पिटल्स का एक, अ, सोशल इनिशिएटिव है जिससे हम ये जागृति ला रहे हैं सोसाइटी के अंदर और लोगों के अंदर कि हमें एक्सीडेंट फ्री सिटी होना है। यही हमारा कैंपेन का मोटो है। बीइंग फ्रॉम हॉस्पिटल हम ये रोज़ देखते हैं ट्रॉमा के केसेस, एक्सीडेंट के केसेस और जिससे लोग, अ, हैंडीकैप हो रहे हैं, अपनी जान गंवा रहे हैं। तो हम चाहते हैं कि लोग, अ, अ, ट्रैफिक के नियमों का पालन करें, रैश ड्राइविंग ना करें, सीट बेल्ट्स एंड, अ, बाकी जो भी नियम है इसे as a social responsibility follow करें और ना ही as a forceful responsibility follow करें और, अ, अपने और अपने परिवार वालों की जान बचाएं। तो ये इनिशिएटिव हम अगले सात दिनों तक रन करेंगे across the city, all major squares. इसमें, अ, नुक्कड़ नाटक, अ, और, अ, यमराज हमारा इसके अंदर डिपिक्ट है, जो ये मैसेज देगा सभी को कि तुम्हें मेरे से नहीं मिलना है। और, अ, बस thank you very much, uh, the channel for, uh, helping us to get this, uh, message towards the public.
A, sir, मुझे आपसे ये पूछना था कि ये जो अभियान चला, चलाया जा रहा है, क्या आपको, अ, लगता है कि ये अभियान का जो है ये, अ, ठीक तरीके से आजकल की युवा पीढ़ी फॉलो कर पाएगी?
मुझे लगता है कि युवा पीढ़ी चाहे इस ज़माने की थी चाहे पहले ज़माने की, आज के ज़माने की युवा पीढ़ी के लिए बहुत सारी ऐसी ऐसी प्लेटफॉर्म है जहाँ पे उनका ज्ञानवर्धन और अवेयरनेस बढ़ाने की बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। सो ये उसी तरीके की एक अपॉर्चुनिटी किंग्सवे हॉस्पिटल ने Nagpur ट्रैफिक पुलिस के साथ मिल करके ये अभियान चलाने की कोशिश की है ताकि हमारे यु-, Nagpur के युवाओं के अंदर ये अवेयरनेस बढ़े। हमने अभी-अभी भी देखा <coughs> काफ़ी जो भी लोग यहाँ पे हेलमेट से, हेलमेट पहन करके नहीं जा रहे थे वो ज़्यादातर युवा लोग थे। तो इस अभियान के ज़रिए हम डिफरेंट दूसरे दूसरे चौक पे जा कर के नुक्कड़ नाटक करेंगे, साथ में जो भी ड्राइवर विदाउट हेलमेट है उसको हम हेलमेट वितरण करेंगे विदाउट एनी कॉस्ट, और साथ में एक फूल देंगे। बेसिकली एक मंशा है कि अवेयरनेस जनरल कम्युनिटी के अंदर बढ़े और लोग ट्रैफिक नियमों का पालन करें, खासतौर से हमारे युवा लोग।
गेल्या काही दिवसांमध्ये असं लक्षात आलेलं आहे, लॉकडाऊन, अ, उठल्यानंतर स दोन हजार एकवीसमध्ये जरी, अ, ओव्हर स्पीडिंग खूप जास्त व्हायला लागले लोकांकडून आणि खूप दिवस एक दीड वर्ष घरी बसल्यानंतर लोक बाहेर पडल्यानंतर थोडंसं रॅश झालेत असं दिसतंय आणि त्यामुळे ॲक्सिडेंटमध्ये वाढ झालेली आहे. आता आप-, Nagpur शहरामध्ये जास्तीत जास्त ॲक्सिडेंट जे होतात ते एकतर पायी चालणाऱ्यांचे किंवा टू व्हीलरवाल्यांचे होतात. जे टू व्हीलरचे ॲक्सिडेंट्स आहेत त्याच्यामध्ये असं आमच्या लक्षात आलं की नव्वद टक्क्यांच्या वर ॲक्सिडेंट्स आहेत त्याच्यामध्ये जो मयत आहे त्याने हेल्मेट घातलेलं नव्हतं, त्यामुळे हेड इंजुरी होऊन ॲक्सिडेंट्समध्ये त्याचं डेथ होते. त्या दृष्टिकोनातून ट्रॅफिक ब्रँचने पुढाकार घेऊन ही मोहीम केलेली आहे. याच्यामध्ये, अ, एक आठवडा आम्ही, अ, ही मोहीम चालवणार आहोत. आज रोजी आम्ही ज्यांनी ज्यांनी सिग्नलवरती, अ, थांबवून हेल्मेट घातलेलं नाही त्यांना आम्ही हेल्मेट प्रतिकात्मकरित्या हेल्मेट्स आम्ही वाटप करणार आहोत, ज्यांनी हेल्मेट वाप-, वापरावं यासाठी. तर त्यानंतर पूर्ण आठवड्याभरामध्ये शहरातल्या संपूर्ण सगळ्या चौकांमध्ये, महत्त्वाच्या चौकांमध्ये आम्ही ज्यांनी ज्यांनी हेल्मेट वापरलेला आहे, घातलेला आहे त्यांना गुलाब पुष्प देण्याचा कार्यक्रम आहे. त्याशिवाय, अ, अवेअरनेसचे कार्यक्रम आहेत, त्याच्यामध्ये स्किट आहेत, अ, पथनाट्य आहेत, छोटे छोटे, अ, प्लेज आहेत आणि पोस्टर्स आणि बॅनर्स घेऊन विविध चौकांमध्ये स्वयंसेवक उभं राहणार आहेत आणि लोकांचं एज्युकेशन करून त्यांना हेल्मेट जागृत अवेअरनेसच्याबद्दल हे करणार आहेत. तसा एकंदरीत हा सुरक्षा, स-, रस्ता सुरक्षेचाच आमचा प्रयत्न आहे. आजचा दिवशी आम्ही हेल्मेट घालण्यावरती जास्त भर दिलेला आहे. हा, त्यासाठीच ते थोडंसं ॲट-, हे होतं, अ, अटेन्शन त्यामुळे पटकन येतं आणि लोकांना त्याचं गांभीर्य कळतं. यम आणि डॉक्टर एक ज- जीव जीव घेणारा आणि एक जीव देणारा असे दोन्ही आम्ही सोबत आणलेले आहेत.
अ, जैसे कि हम देख रहे हैं कि हमारे पीछे भी आप देख सकते हैं कि जो हेलमेट लगाकर आ रहे हैं उन्हें फूल देकर उनका स्वागत किया जा रहा है। और यम और डॉक्टर ये जो संकल्पना है ये 7 दिन तक चलती रहेगी। कहीं ना कहीं नुक्कड़ नाटक के जरिए हम लोगों को जागरूक, अ, कर, करने की कोशिश ज़रूर करेंगे कि कहीं ना कहीं हेलमेट का वापर ज़रूर करें और अपनी जान की सुरक्षा खुद करें। फिलहाल आज के लिए इतना ही, तब तक बने रहिए VKB NEWS के साथ। कैमरा पर्सन राजेश जोया खान के साथ Nagpur.
विश्व कार फ्री दिवस के उपलक्ष्य में Maharashtra metro rail corporation limited Nagpur metro rail प्रकल्प द्वारा साइकिल रैली का आयोजन संतरा नगरी में किया गया। इस दौरान प्रमुख अतिथि के तौर पर मौजूद मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने पर्यावरण की दृष्टि से साइकिल रैली के महत्व को उजागर अपने विचार रखे।
स्वतंत्रता के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में विश्व कार फ्री दिवस बुधवार 22 सितंबर को शहर में साइकिल रैली का आयोजन किया गया। सिविल लाइन के लेडीज क्लब चौक में आयोजित इस साइकिल रैली का आयोजन Nagpur मनपा, Nagpur police, Nagpur smart and sustainable city development corporation, Mills Millers, cycle for change India pedals आदि के संयुक्त तत्वावधान में किया गया। इस अवसर पर Nagpur महानगर पालिका के आयुक्त राधाकृष्णन बी ने Nagpur की जनता से आह्वान किया कि पर्यावरण की रक्षा के लिए नॉन मोटराइज्ड ट्रांसपोर्ट का सहारा लेना चाहिए, जबकि मेट्रो का उपयोग करके पर्यावरण की रक्षा करने की बात मनपा आयुक्त ने कही। कार फ्री दिवस पर आयोजित साइकिल रैली की शुरुआत शहर के लेडीज क्लब से की गई। इस दौरान पर्यावरण जनजागृति का संदेश भी दिया गया।
महावितरण द्वारा Nagpur शहर में बिजली बिल बकायेदारों तथा बिजली चोरी करने वालों के खिलाफ मुहिम शुरू की गई है। पिछले छह महीने के भीतर विविध तरीकों से बिजली चोरी करने वाले एक हजार नौ सौ पचासी ग्राहकों के खिलाफ कार्रवाई की गई। इनमें से एक करोड़ छब्बीस लाख रुपए की वसूली की गई। केवल दो दिन में बारह लाख की वसूली की गई।
महावितरण की ओर से मार्च से शहर के विविध भागों में बकाया और चोरी करने वालों के खिलाफ सतत रूप से मुहिम चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत 140 बिजली ग्राहकों पर कार्रवाई की गई। उनसे छह लाख पंद्रह हजार रुपए वसूले गए। बिजली के तारों पर हुक डालने वाले सात सौ चौरानवे ग्राहकों पर कार्रवाई की गई। इनसे सोलह लाख पैंतालीस हजार रुपए का दंड वसूला गया। इसके अलावा बिजली मीटर से छेड़छाड़ करने वालों पर सख्ती बरती गई। इस तरह के एक हजार इक्यावन ग्राहकों पर कार्रवाई की गई। इन ग्राहकों से एक करोड़ चार लाख रुपए की वसूली की गई। इससे पहले डिस्ट्रीब्यूशन फ्रेंचाइज वाले गांधीबाग, सिविल लाइंस और महल विभाग में विशेष उड़न दस्ते द्वारा कार्रवाई की जा रही है। इस दस्ते में Nagpur शहर मंडल, ग्रामीण मंडल, वर्धा, यवतमाल, भंडारा, गोंदिया व चंद्रपुर के अभियंता, अधिकारी और कर्मचारियों का समावेश किया गया है। महावितरण के मुख्य अभियंता दिलीप दोड़के ने ग्राहकों से गैर कानूनी कृत्य न करते हुए नियमित बिल भरने और महावितरण को सहयोग करने की अपील की है।
सरकार द्वारा की जा रही वादा खिलाफी को लेकर राज्य भर के शासकीय वैद्यकीय महाविद्यालय व अस्पतालों में कार्यरत अस्थायी सहायक प्राध्यापकों की नाराजगी बढ़ती जा रही है। कोरोना काल में सतत रूप से सेवा देने वाले इन सहायक प्राध्यापकों को सरकार ने जल्द ही स्थायी करने का आश्वासन दिया था, लेकिन महीनों बीत जाने के बाद कोई कार्रवाई नहीं होने से अब सहायक प्राध्यापकों ने सरकार के खिलाफ बिगुल फूंकते हुए 2 अक्टूबर से मुंबई के आजाद मैदान में अनिश्चितकालीन अनशन पर जाने की चेतावनी दी है।
उल्लेखनीय है कि राज्य भर के शासकीय मेडिकल कॉलेजों में सैकड़ों अस्थायी सहायक प्राध्यापक वर्षों से अपनी सेवाएं दे रहे हैं, लेकिन उन्हें अब तक स्थायी नहीं किया गया है। कोरोना काल में अस्थायी सहायक प्राध्यापकों ने सतत रूप से अपनी सेवाएं दी। इस बीच कई प्राध्यापक कोरोना से पीड़ित भी हुए। इन प्राध्यापकों को किसी भी तरह की शासकीय सहूलियत नहीं दी जाती। इनका बीमा भी नहीं किया गया था। कोरोना काल में ही प्राध्यापकों ने आंदोलन शुरू किया। उस वक्त वैद्यकीय शिक्षा मंत्री अमित देशमुख ने जल्द ही स्थायी कराने का आश्वासन दिया। उनके आश्वासन के बाद ही प्राध्यापकों ने अपना आंदोलन वापस लिया था, लेकिन सरकार एक बार फिर अपने आश्वासन से पलट गई। Maharashtra state medical teachers association का कहना है कि प्रशासन द्वारा अब तक मांगे पूरी नहीं की गई है। यही वजह है कि अब एक बार फिर आंदोलन के अलावा कोई विकल्प नहीं रह गया है।
कोरोना काल में ऑटो चालकों की हालत बहुत दयनीय हो गई। कई ऑटो चालकों की इस महामारी में जान भी चली गई और उनके परिवार रास्ते पर आ गए। ऐसे में Vidharbh ऑटो रिक्शा चालक फाउंडेशन के अध्यक्ष विलास भालेकर द्वारा बुधवार को एक वेलफेयर फाउंडेशन की घोषणा की गई। अंबाझरी रोड स्थित अमृत भवन में Vidharbh ऑटो रिक्शा चालक फाउंडेशन के सोलहवें स्थापना दिवस समारोह में उन्होंने यह घोषणा की।
Vidharbh ऑटो रिक्शा चालक फेडरेशन के अध्यक्ष विलास भालेकर ने कहा कि कोरोना काल में ऑटो चालकों की कमर टूट गई, लेकिन न राज्य सरकार और न ही केंद्र सरकार ने कोई सुनवाई की। लंबी लड़ाई के बाद पंद्रह सौ रुपए की आर्थिक राहत मंजूर की, लेकिन उन परिवारों का क्या जिनके घर ऑटो के सहारे चलता था और वे अपने मुखिया यानी ऑटो चालक को खो चुके हैं। सरकार से लंबे समय से ऑटो चालकों के लिए वेलफेयर बोर्ड की मांग की जा रही थी, लेकिन सरकार ने हर बार आंख मूंदी और कान बंद कर लिए। ऐसे में हमने ही अपने दम पर वेलफेयर फाउंडेशन बना लिया। उन्होंने कहा कि इस वेलफेयर फाउंडेशन के लिए ऑटो चालक को बारह सौ रुपये में वार्षिक सदस्यता लेनी पड़ेगी। इसके बाद उसकी दुर्घटना में मौत, चोट आदि को देखते हुए बीमा कराया जाएगा। साथ ही बेटी की शादी, उच्च शिक्षा, घरकुल जैसी योजनाएं भी इस फाउंडेशन द्वारा पूरी की जाएगी। उन्होंने समारोह में मौजूद Vidharbh और मराठवाड़ा के ऑटो चालकों से इस वेलफेयर फाउंडेशन का लाभ लेने और अपने साथियों को इसमें शामिल करने का आह्वान किया। इस दौरान Vidharbh ऑटो रिक्शा चालक फेडरेशन के भंडारा, गोंदिया, अकोला, चंद्रपुर, बल्लारशाह, वर्धा, गढ़चिरौली, नांदेड़ आदि शहरों के प्रतिनिधि भी उपस्थित थे।
तो VKB NEWS के सुबह के प्राइम टाइम में अब तक के लिए इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।